नमस्कार, surgery के इस नए लेक्चर में आज हम बात करेंगे cholelithiasis के बारे में, हम चर्चा करेंगे GALLSTONE के बारे में। इस इमेज में हम देख सकते हैं GALLSTONE को, और हो सकता है कि यह स्टोन gallbladder के भीतर हो, हो सकता है यह सिस्टिक डक्ट या फिर बाइल डक्ट के पार्ट्स में हो सकता है, यह एम्पुला ऑफ वेटर के साइट पर भी प्रेजेंट हो सकता है। तो इस तरीके से gallbladder जो हमें स्टोन के साथ यहाँ पर दिख रहा है, ये स्टोन बनते कैसे हैं, कितने तरीके के होते हैं, उसके बारे में भी हमें जानकारी होनी चाहिए। तो हम यहाँ पर इन सारी बातों पर डिस्कस करेंगे, ये बाइल बनता कैसे है, क्यों बनता है और कितने तरीके के होते हैं। सबसे पहले हम यहाँ बाइल के बनने के कारणों के बारे में डिस्कस करेंगे। शुरुआती कारण जिसके बारे में पता चलता है कि बाइल स्टोन कैसे बनता है, उस पर जब हम बात करते हैं तो फास्फोलिपिड्स और बाइल साल्ट का कॉम्बिनेशन और इसका रेशियो कोलेस्ट्रॉल के साथ जब देखा जाता है तो जनरली यह 25:1 होना चाहिए। नॉर्मल कंडीशन में फास्फोलिपिड और बाइल साल्ट बाइल में कोलेस्ट्रॉल के कंपैरिजन में 25 टाइम्स तक होते हैं। बात समझ में आई? लेकिन अगर बाइल में, बाइल जूस में अगर फास्फोलिपिड बाइल साल्ट के कॉम्बिनेशन का कंसंट्रेशन घटने लगे, कोलेस्ट्रॉल का कंसंट्रेशन बढ़ने लगे, यानी यह रेशियो कम होने लगे, जब ये रेशियो कम होकर के 13:1 या उससे भी कम हो जाए तो GALLSTONE बनने के चांसेस हो जाते हैं। तो ये रेशियो मायने रखता है। नॉर्मल लोगों में कितना रेशियो होता है? 25:1। जब फास्फोलिपिड और बाइल साल्ट का कंसंट्रेशन कम होने लगा, कोलेस्ट्रॉल का कंसंट्रेशन बढ़ने लगा, तो ये रेशियो कम हो जाता है 13:1 या उससे भी कम होने लगे तो स्टोन बनने के चांसेस हो जाते हैं। तो यही बात यहां पर बताया गया है। कोलेस्ट्रॉल का कंसंट्रेशन बढ़ने लगे बाइल जूस में, बाइल साल्ट का कंसंट्रेशन कम होने लगे, फास्फेट का कंसंट्रेशन कम होने लगे, तो ये एक कारण हो सकता है। हालांकि यही एकमात्र कारण नहीं है। कई बार ऐसा भी होता है कि कोलेस्ट्रॉल का एक छोटा सा नाइडस या क्रिस्टल फॉर्म होता है जिसके ऊपर दूसरे क्रिस्टल्स आकर के डिपॉजिट होना शुरू कर देते हैं, तो ऐसा होने की वजह से भी GALLSTONE बन सकते हैं। तीसरा कारण स्टेसिस ऑफ बाइल। बाइल की स्टेसिस की वजह से भी ऐसा पॉसिबल है। जब कभी भी gallbladder में बाइल इकट्ठा हो रहा है लेकिन कोलिसिस्टोकाइनिन उसे कॉन्ट्रैक्ट करके, स्क्वीज करके निकाल नहीं रहा है, जैसा कि फास्टिंग में होता है या टोटल पैरेंट्रल न्यूट्रिशन में होता है, या फिर इस तरीके के मामले और भी बहुत सारे जगहों पर ट्रंकल वेगोटॉमी जैसे मामलों में भी देखा जाता है। खासतौर पर आप याद रखें, फास्टिंग है या टोटल पैरेंट्रल न्यूट्रिशन दिया जा रहा है तो gallbladder कभी भी कोलिसिस्टोकाइनिन की मदद से स्क्वीज नहीं किया जाएगा, gallbladder से बाइल बाहर नहीं आएगा। इसके कारण यहां पर बाइल कलेक्ट होने लगेगा, कंसंट्रेट होने लगेगा और यहां धीरे धीरे करते हुए स्टोन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो स्टेसिस, जैसा कि टोटल पैरेंट्रल न्यूट्रिशन है तो फूड यहां आया ही नहीं, फूड आया नहीं तो कोलिसिस्टोकाइनिन सिक्रीट नहीं हुआ। जब कोलिसिस्टोकाइनिन यहां से रिलीज नहीं होगा तो ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं करेंगे तो gallbladder के भीतर बाइल जूस इकट्ठा होते होते वो कंसंट्रेट होते होते स्टोन का फॉर्म ले लेता है। इसी तरीके से क्लोनार्किस साइनेंसिस के इन्फेक्शन, जो कि, अ, Clonorchis sinensis bile duct, gall bladder या पैंक्रियास के भीतर रहता है, यह इन्फेक्शन भी GALLSTONE करा सकता है। तो इन्फेक्शन में किसका इन्फेक्शन? क्लोनार्किस साइनेंसिस, अभी हमने नाम देखा। इसके अलावा इकोलाई, एस्केरिस का इन्फेक्शन होने पर भी GALLSTONE बनने के चांसेस देखे गए हैं। हेमोलिटिक एनीमिया का रिलेशन भी कई बार GALLSTONE के साथ जोड़ करके समझा जा सकता है। तो इसके कई सारे कारण हैं, लेकिन सबसे, अ, जो मुख्य कारण है वो है फास्फोलिपिड बाइल सॉल्ट का रेशियो कम होना, कोलेस्ट्रॉल का कंसंट्रेशन बढ़ना, और भी बहुत सारे कारण हैं जिसमें मैंने बताया था कोलेस्ट्रॉल का छोटा सा नाइडस, उसके ऊपर दूसरी चीजें जमा होने लगे। इसके साथ ही साथ स्टेसिस, बाइल की स्टेसिस इकट्ठा होने के कारण लगातार ऐसा इकट्ठा हो हो करके वो स्टोन का फॉर्म ले सकता है। तो चलिए बात करते हैं कितने तरीके के GALLSTONE होते हैं, उसके Types के बारे में भी चर्चा कर लें। तो इसके Types, इसमें कंस्टिट्यूएंट्स किसका ज्यादा है उसके आधार पर बताया जाता है। जैसे कोलेस्ट्रॉल का बना हुआ होगा तो कुछ इस तरीके का क्रिस्टल होगा। आप देखें पिगमेंट्री होते हैं तो पिगमेंट्री अलग तरीके से उसमें पिगमेंट्स होते हैं। कोलेस्ट्रॉल के बने हुए बाइल स्टोन्स या जो भी कोलेस्ट्रॉल के GALLSTONE वेस्टर्न वर्ल्ड में मोस्ट कॉमनली देखे जाते हैं। वेस्टर्न वर्ल्ड के पीपल्स में कोलेस्ट्रॉल के GALLSTONE हमें ज्यादा तौर पर देखने को मिलते हैं। यह रेडियोल्यूसेंट होता है, यह जनरली सॉलिटरी होता है। तो वेस्टर्न कंट्रीज में या वेस्टर्न वर्ल्ड में कौन सा ज्यादा कॉमन है? कोलेस्ट्रॉल का बना हुआ GALLSTONE। मैंने आपको बताया था ना, कोलेस्ट्रॉल का स्मॉल नाइडस और उसी के ऊपर जमा हो हो करके, जमा हो हो करके इस तरीके के कोलेस्ट्रॉल के GALLSTONE बन सकते हैं। इसके बाद मिक्स्ड GALLSTONE के बारे में भी हमें पता होना चाहिए। मिक्स्ड GALLSTONE जो कि इंडिया में मोस्ट कॉमनली देखा जाता है, यह cholesterol, calcium phosphate, calcium carbonate के कॉम्बिनेशन से बनने वाला GALLSTONE है। यह रेडियो ओपेक होता है और इसमें स्टोन में छोटे-छोटे कुछ इस तरीके से गड्ढे होते हैं। मिक्स्ड GALLSTONE में कुछ इस तरीके से फिशर होते हैं जो मर्सिडीज कार के सिंबल के जैसा रिजेंबल करते हैं। आप यहां पर देखें, यह मर्सिडीज कार के जैसा सिंबल यहां पर कुछ रिजेंबल हो रहा है, इसीलिए मिक्स्ड GALLSTONE में मर्सिडीज बेंज साइन मिलती है या सीगल साइन पाई जाती है। एक और स्टोन की बात करें, पिगमेंट GALLSTONE की बात करें तो इसके कलर को आप देखें, ये ब्लैक या ब्राउन कलर का स्टोन है जो कि ईस्टर्न वर्ल्ड के लोगों में आमतौर पर देखा गया है। यह हीमोलिटिक एनीमिया के पेशेंट्स या फिर एस्कैरिस या क्लोनार्किस साइनेंसिस के इन्फेक्शन वाले पेशेंट्स में इस तरीके के ब्लैक या ब्राउन कलर के पिगमेंट स्टोन्स बनते हुए देखे गए हैं। हेमोलिटिक एनीमिया याद रखना है, एस्कैरिस का इन्फेक्शन हो या क्लोनार्किस साइनेंसिस का इन्फेक्शन हो, ऐसे मामलों में पिगमेंट स्टोन्स बनते हैं। तो चलिए इन सारी चीजों को रिकॉल कर लेते हैं, Types की बात कर लेते हैं। Types में कोलेस्ट्रॉल GALLSTONE यह वेस्टर्न वर्ल्ड के या वेस्टर्न कंट्रीज के लोगों में अधिकतर देखा जाता है। यह आमतौर पर सिंगल स्टोन होता है या ट्रांसल्यूसेंट होते हैं। इंडिया में मिक्स्ड स्टोन ज्यादा कॉमन होता है। मिक्स्ड स्टोन क्या होता है? मिक्स्ड स्टोन कैसा होता है? यह cholesterol, calcium phosphate, calcium bilirubin जैसे कंस्टिट्यूएंट से मिल करके बना होता है, इसलिए मिक्स्ड कहलाता है। यह रेडियो ओपेक होता है और इसमें कुछ फिशर दिखते हैं जो कि मर्सिडीज बेंज साइन के जैसा रिजेंबल करने के कारण यहां पर हम मर्सिडीज बेंज साइन या सीगल साइन कहते हैं। मैंने आपको जस्टिफाई किया। इसके बाद हम लोगों ने कुछ ब्लैक और ब्राउन कलर के पिगमेंट स्टोन्स देखे थे। तो ऐसे पिगमेंटेड स्टोन्स ईस्टर्न वर्ल्ड के लोगों में अधिकतर मामलों में देखे जाते हैं। हेमोलिटिक एनीमिया या फिर इन्फेक्शन, क्लोनार्किस साइनेंसिस एस्कैरिस के इन्फेक्शन के मामलों में इस तरीके के पिगमेंटेड स्टोन्स देखे गए थे। क्लिनिकल फीचर्स की बात करें तो अधिकतर मामलों में पेशेंट एसिम्टोमेटिक होता है, कोई Symptoms नहीं होते हैं। लेकिन कई बार ऐसा भी होगा कि पेशेंट में Symptoms मिलते हैं और most common symptoms right hypochondrium में पेन होता है। ऐसा पेन जो कि आगे चल करके मीन्स पीछे की ओर राइट स्कैपुला तक रेडिएट करता है। तो कुछ ऐसा पेन जो राइट हाइपोकॉन्ड्रियम में डेवलप होता है और पीछे की ओर राइट स्कैपुला तक रेडिएट करता है, इसे बिलियरी कोलिक कहा जाता है। हम लोगों ने अब तक GALLSTONE कैसे बनता है, उसकी Causes क्या हैं, Types क्या हैं, उन सभी के बारे में डिस्कस किया। Symptoms क्या होता है उसके बारे में अब हम चर्चा कर रहे हैं। मैंने बताया था एब्डोमिनल पेन होगा, एब्डोमिनल पेन के साथ साथ ऐसा पेन जो कि पीछे की ओर रेडिएट करता हुआ जाएगा, राइट स्कैपुला में यह रेडिएट करते हुए पहुंचता है। बिलियरी कोलिक इसे कहा जाता है। हालांकि और भी बहुत सारी चीजें हो, होंगी, हो सकता है जॉन्डिस के साथ पेशेंट प्रेजेंट करें और बाकी फीचर्स भी हो सकते हैं। ये जनरल फीचर्स की यहाँ पर बात की जा रही है। बिलियरी कोलिक जो कहा जाता है ये कोलिकी पेन जैसा टर्म नहीं है, ये नाम रखा गया है। ध्यान रखना है कि यहाँ जो कोलिक जो टर्म दिया गया है ये मिसनोमर है। क्यों मिसनोमर है? क्योंकि कोलिकी पेन में कंटिन्यूअस पेन नहीं होता, ऑन एंड ऑफ पेन होता है। याद रखना है, यहां पर जो पेन होता है वो लगातार बना रहता है, इसे कॉलिकी पेन से कंफ्यूज नहीं होना है। यह मिसनोमर है। बिलियरी कॉलिक जो कहा जाता है, कॉलिकी एक्चुअली ऐसे पेन को कहते हैं जिसमें थोड़ा सा ऑन एंड ऑफ बना रहता है, लेकिन ये कॉलिकी पेन ऐसा है जो बिलियरी कोलिक है, ये कंटिन्यूअस पेन होता है। हमें इस बात को समझना होगा। अब सवाल यह है कि कई बार एक्सीडेंटली हमें पता चल जाता है GALLSTONE है, कई बार इस तरीके के पेशेंट प्रेजेंटेशन के साथ आते हैं तब हमें पता चलता है। तो इन्वेस्टिगेशन क्या कराएंगे? इन्वेस्टिगेशन कराते हैं अल्ट्रासाउंड। अल्ट्रासाउंड कराने पर क्या स्पेशल फीचर्स मिलेगा उसको क्वेश्चन के रूप में पूछ लिया जाता है। तो ये gallbladder है, gallbladder में यहाँ पर स्टोन है और इस स्टोन का एक शैडो मिल रहा है, आप देख सकते हैं ये पोस्टीरियर एकॉस्टिक शैडो है जो कि अल्ट्रासाउंड में अल्ट्रासाउंड एब्डोमेन कराने पर GALLSTONE की प्रेजेंस होने पर मिलता है। इस इमेज में भी देख सकते हैं ये GALLBLADDER है, इसमें hyper echoic GALLSTONE, hyper echoic GALLSTONE जिसमें पोस्टीरियर शैडोइंग यहाँ पर दिख रहा है। ये शैडो जिसे एकॉस्टिक शैडो कहते हैं, ये अल्ट्रासाउंड पर अगर मिल रहा है तो GALLBLADDER के भीतर स्टोन्स हो सकते हैं। अल्ट्रासाउंड पर इस तरीके के शैडो, पोस्टीरियर एकॉस्टिक शैडो की प्रेजेंस अगर मिल रही है तो यह GALLSTONE की वजह से हो सकती है, इसीलिए इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस यहाँ पर अल्ट्रासाउंड होता है। अब treatment की बात करें, treatment treatment generally symptomatic patients में कराने की जरूरत होती है। एसिम्टोमेटिक पेशेंट्स में या साइज ऑफ स्टोन अगर छोटा है, छोटा स्टोन होगा तो अधिकतर मामलों में कोई Symptoms नहीं आते हैं। जब Symptoms आएंगे तो ही हमें treatment की ज़रूरत पड़ती है। इसमें भी मेडिकल मैनेजमेंट और सर्जिकल मैनेजमेंट दोनों ऑप्शन हमारे पास हैं। तो मेडिकल मैनेजमेंट में क्या-क्या किया जा सकता है उसको समझ लें। मेडिकल मैनेजमेंट, हालांकि इसके रिजल्ट्स बहुत ही मिक्स्ड रिजल्ट्स हैं, कुछ लोगों में इसके रिजल्ट्स मिलते हैं, कुछ लोगों में इसके रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। मेडिकल मैनेजमेंट तभी कराने के लिए एडवाइस किया जाता है, इसके कुछ प्री रिक्विजिट्स हैं, जैसे सॉलिड सॉलिटरी स्टोन हो, स्टोन का साइज 20 mm से कम हो, रेडियोल्यूसेंट स्टोन हो, यह इस स्टोन की वजह से GALLBLADDER के फंक्शंस पे कोई फर्क न पड़ा हो, फंक्शनिंग GALLBLADDER हो, कोई एक्यूट Symptoms नहीं है, तभी हम मेडिकल मैनेजमेंट की एडवाइस करेंगे। तो याद रखना है सॉलिड सॉलिटरी सिंगल, बात समझ पा रहे हैं? Solid solitary, solitary mean single stone हो, स्टोन का साइज 20 mm से कम हो, रेडियोल्यूसेंट हो, फंक और इस स्टोन के अलावा GALLBLADDER का अपना फंक्शंस प्रॉपरली कर रहा हो, पेशेंट को कोई एक्यूट सिम्टम नहीं हो, कभी-कभी Symptoms आ रहे हो लेकिन एक्यूट Symptoms ना हो, तो फिर हम पेशेंट को मेडिसिन्स एडवाइस कर सकते हैं। हालांकि मेडिसिन्स का कितना रिजल्ट रहेगा ये भी कहना मुश्किल है। यहाँ मेडिसिन्स जो एडवाइस की जाती है वो होती अर्सो डीऑक्सीकोलिक एसिड और चीनो डीऑक्सीकोलिक एसिड। वही बाइल एसिड्स हम दे करके जो कंसंट्रेशन कम हो रहा था उसको हम बढ़ाने की कोशिश करते हैं। तो कोलेस्ट्रॉल के कंपैरिजन में जब ये एसिड्स ज़्यादा बढ़ेंगे तो स्टोन बनने के चांसेस कम हो जाते हैं। हालांकि मेडिकल मैनेजमेंट बहुत सारे लोगों में फ्रूटफुल नहीं होता है, इसलिए हमें सर्जिकल ऑप्शंस के बारे में सोचना होता है। surgery यानी कोलेसिस्टेक्टोमी हमें करना होता है। तो यहाँ पर दो तरीके की surgery होती है, लैप्रोस्कोपिक कोलेसिस्टेक्टोमी और हम ओपन भी इसे कर सकते हैं। सवाल ये उठता है कि surgery में लैप्रोस्कोपिक कोलेसिस्टेक्टोमी कब करेंगे कब नहीं करेंगे, उन सारी चीजों के बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे।